क्रिस्टल ब्यूटी रेमिडीज कैसे हैं आप सब तो आज का वीडियो ना हेर कलरिंग के ऊपर निचुरेल हम कैसे हेर कलरिंग कर सकते हैं उसी के बारे में आज हम देखेंगे तो ज्यादा डाम बेस ना करके वीडियो को आगे बढ़ा रहें मेरे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए तो फ्रेंड्स हमारे जो हेर कलरिंग रहता है अगर हम नेचरल प्रोड़क्ट से करते हैं तो वो बहुत ही अच्छा रहता है आज मैं जो दिखाऊंगे आपको वो है हिना और जो पत्ते आते हिना मेहंदी के उसी से हम हेर कलरिंग करेंगे और वो बहुत ही गाड़ा सा रंग देगा हमारे हेर को और हमारे हेर बहुत ही स्ट्रॉंग एंड हैल्दी हो जाएगा कलर बहुत ही अच्छा आयगा तो यह देखिए दोस्तों यह है हमारे जो महंदी के जो पत्ते आते हैं वो मैने लिया है आप इसे online भी खरद सकते हो नहीं तो आप बाजार से भी खरद सकते हो यह बहुत ही अच्छे से मिलता है और यह ना हमारे hair के लिए बहुत ही अच्छा रहता है Hair fall, hair growth के लिए बहुत effective रह, और color भी बहुत ही अच्छा हैगा ये दिखें फ्रेंट्स मैंने अच्छी तरह से इसे mix कर दिया है और एक थिक सा paste बना कर तयार कर दिया है और अभी हमें इसमें डालना है आमला powder सिर्फ और सिर्फ आमला powder डालना है फोर टेबल स्पून डालना है फ्रेंट्स आप अपने हेर लेंद के हिसाब से डाल सकते हो ये ना हमारे हेर को एक मास की तरह लगेगा फ्रेंट्स तो ये दिखें ये हमारा paste बना कर तयार हो गया है इसे हमें क्या करना है रात बर छोड़ देना है फिर अगले सुभा आप अपनी ग्लोप्स पहन कर ही इसे अपलाई करना अगर आपके पास ग्लोप्स ना हो तो आप हाथ से यूज़ कर सकते हो नहीं तो ये थोड़ा सा कलर आ जाएगा थोड़ा सा नहीं बहुत ही ज्यादा कलर आ जाएगा org था नहीं हैं और से लगा हैं है गिन्सा है और य FREτα के लिए बहुत ही अचका अच्छा एकला ने का टै जा आएगा ब्राइट बहुत है दो चाहिए औरेंग। औरेंज से लगा कर दिखाए है आपको कि अलग इसका किटना अच्छा हाता है आज प्रेंड्स ऐज का वीडियो फेर कलरिंग के बारे में अगर आपको मेरी जास्ट तो एक इन का लगी तो जाये WWE को लाइक कमा और मेरी चैनल को सब्सक्राइब करना बिलकुल मतमूलना तो मिलते हैं फ्रेंड्स मरे नेक्स्ट वीडियो में得शनी के